अभ्यास तेरह ए का पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित चित्रों को काटिए, प्रत्येक को दो भागों में इस प्रकार मोड़िए कि दोनों भाग सर्वांगसम हो जाएँ। तो यहाँ पे हमें चार फिगर दिए हुए हैं और इन चार फिगरों को हमें दो भाग में बांटना है और इस तरीके से बांटना है कि दोनों भाग सर्वांगसम हो। सर्वांगसम का मतलब होता है एक जैसे हों। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस फिगर फिगर के अगर हम बीचों बीच से, जैसे मान लीजिए यहाँ से अगर हम एक लाइन ड्रा करते हैं, ठीक है, यहाँ से अगर हम काटेंगे तो क्या होगा कि हमारा ये फिगर और ये फिगर दोनों सेम होगा, यानी सर्वांगसम हो जाएगा। या हम चाहें तो इस तरीके से भी इसे दो भागों में बांट सकते हैं। अगले फिगर में देखिए तो इसे भी हमें दो भागों में बांटना है, तो इसके लिए भी हम या तो सीधे लाइन करके यहाँ से विभाजित कर सकते हैं या फिर इस तरह से करके भी विभाजित कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं दो तरीके से विभाजन की विधियाँ हैं जिससे हम सर्वांगसम फिगर प्राप्त कर सकते हैं। तो इस तरीके से विभाजित करेंगे या फिर इस तरीके से। और इसके अलावा हम ये भी देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ से विभाजित करते हैं, ठीक है, तो यहाँ से विभाजित करने पे भी क्या होगा, ये जो फिगर होगा इस साइड का और इस साइड का दोनों ही आकृति समान होगी, एक जैसी होगी, यानी ये दोनों भी क्या हो जाएगी, सर्वांगसम हो जाएगी। या फिर हम इस साइड से भी एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और ये जो लाइन होगी ये लाइन भी इन दोनों को समान भागों में बांटेगी। तो हम कोई एक तरीके से, केवल एक तरीके से विभाजित करेंगे, या तो केवल सी इस लाइन से करिए आप, या फिर केवल इस लाइन से, या इस लाइन से, या इस चारों में से कोई एक लाइन का यूज़ कीजिए विभाजित करने के लिए। अगला फिगर है तो इसमें एक त्रिभुज है। त्रिभुज के लिए हम क्या करेंगे, इस फिगर के बीच से हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरीके से, तो ये दोनों फिगर जो मिलेगा एक जैसी आकृति का, यानी सर्वांगसम हो जाएगा। वृत्त है तो वृत्त के बीच में हम एक लाइन ड्रा करेंगे, यानी व्यास खींचेंगे। व्यास क्या होता है, केंद्र से होके जाने वाली जीवा होती है, तो केंद्र ये हो गया और केंद्र से जाने वाली एक जीवा अगर हम खींच देते हैं, ठीक है, आप किसी भी साइड, इस साइड, इस साइड या कहीं किसी भी साइड खींच देंगी तो इस तरीके से ये एक सीधी लाइन मिलेगी जो इस वृत्त को दो बराबर एक जैसे भागों में बांटेगी, यानी ये दोनों भाग क्या हो जाएंगे, सर्वांगसम हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिए तो इसमें दिया हुआ है कि ये जो फिगर दिए हुए हैं, अगर इस लाइन के अकॉर्डिंग इनको अगर हम मोड़ दें तो क्या ये दोनों भाग सर्वांगसम होंगे या नहीं होंगे। तो यहाँ पे हमें हाँ या नहीं में प्रश्न उत्तर देना है। तो देखिए पहले फिगर में अगर हम यहाँ से इसको मोड़ते हैं तो दोनों फिगर हम देखेंगे एक जैसे होंगे और ठीक एक दूसरे के ऊपर आएंगे, यानी एक दूसरे के सर्वांगसम होंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे हाँ ये सर्वांगसम होंगे। अगले फिगर में हम देखते हैं यहाँ से मोड़ने पे दोनों एक जैसे नहीं दिख रहे हैं तो ये सर्वांगसम नहीं होंगे, तो यहाँ पे आप लिखेंगे कि नहीं होंगे। और अगले फिगर में देखती हैं तो इसे इस तरीके से अगर हम मोड़ेंगे दोनों फिगर जो होंगे, दोनों जो ये पेज होंगे, पेज के साइड ये दोनों एक एक के ऊपर आ जाएंगे। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं ये दोनों ही सर्वांगसम होंगे। तो इसके लिए हम हाँ लिखेंगे और यहाँ पे भी हम देख रहे हैं सर्वांगसम होंगे। अगला फिगर आप देख सकती हैं कि यहाँ पे ये दोनों आकृतियाँ एक जैसी नहीं हैं, यानी यहाँ से मोड़ने पे दोनों फिगर एक सर्वांगसम नहीं होंगे एक दूसरे के, तो यहाँ पे हम लिखेंगे नहीं।
इन दो फिगरों में आप खुद से कीजिएगा और यहाँ पे हाँ या नहीं में उत्तर दीजिएगा। अगला प्रश्न तीसरा देखते हैं। इसमें दिया है कि निम्नलिखित त्रिभुजों को उनके कोणों के आधार पर वर्गीकृत कीजिए। तो कोण के आधार पर हम देखे थे त्रिभुज जो है तीन प्रकार के होते हैं। पहला था न्यून कोण त्रिभुज, तो पहला है न्यून कोण त्रिभुज, सेकंड था समकोण त्रिभुज और तीसरा था अधिक कोण त्रिभुज। तो यहाँ पे हम देख रहे थे कि न्यून कोण त्रिभुज में, न्यून कोण त्रिभुज में सारे कोण न्यून कोण थे, यानी नब्बे से कम थे। न्यून कोण मतलब नब्बे होता है, तो सारे कोण नब्बे से कम थे। समकोण त्रिभुज में केवल एक कोण जो था वो नाइन्टी डिग्री का था और अधिक कोण में हम देख रहे थे कि एक कोण नाइन्टी से अधिक का था। तो इस फिगर में हम देखते हैं कि ये जो है अट्ठाईस है, यानी ये नब्बे से कम है, तो ये न्यून कोण हो गया, ये भी न्यून कोण हो गया। लेकिन एक कोण हम देख रहे हैं कि नाइन्टी से अधिक है, तो जब एक कोण नाइन्टी से अधिक होगा, नब्बे से अधिक होगा, तो वो क्या हो जाएगा, अधिक कोण त्रिभुज हो जाएगा। तो इस तरीके से पहला जो त्रिभुज होगा उसको हम लिख सकते हैं कि ये त्रिभुज जो है ये होगा अधिक कोण त्रिभुज। सेकंड फिगर हम देखते हैं तो ये अस्सी है, यानी नाइन्टी से कम है, नब्बे से कम है ये पहला वाला, दूसरा वाला भी नब्बे से कम, तीसरा भी नब्बे से कम। नब्बे से कम के कोण को न्यून कोण कहते हैं, यानी सारे कोण अगर नब्बे से कम है तो ये हो जाएगा न्यून कोण त्रिभुज। इसमें हम देखते हैं दो जो है नब्बे से कम है, लेकिन एक कोण नब्बे के बराबर है, तो अगर एक कोण नब्बे के बराबर होगा तो उस त्रिभुज को हम कहेंगे समकोण त्रिभुज, तो ये हो जाएगा समकोण त्रिभुज। अगला फोर्थ है कि निम्नलिखित को, निम्नलिखित त्रिभुजों को उनके भुजाओं के आधार पर वर्गीकृत कीजिए। तो भुजाओं के आधार पर हम देखें हैं कि त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। पहला है समबाहु त्रिभुज, दूसरा है समद्विबाहु त्रिभुज और तीसरा है विषमबाहु त्रिभुज। तो समबाहु में सारी भुजाएँ बराबर होती हैं, विषमबाहु में दो भुजाएँ बराबर होंगी, सॉरी समद्विबाहु में दो भुजाएँ बराबर होंगी और विषमबाहु में तीनों भुजाएँ अलग-अलग होंगी। तो यहाँ पे देखिए हम देख रहे हैं कि सारी भुजाएँ, इसमें एक भुजा अलग है और ये दोनों भुजा जो है तीन तीन सेमी की है, यानी दोनों बराबर हैं। तो अगर दो भुजा बराबर होंगी तो वो हो जाएगा समद्विबाहु त्रिभुज, यानी ये है समद्विबाहु त्रिभुज। इसमें हम देखते हैं सारी भुजाएँ अलग हैं तो ये हो जाएगा विषमबाहु त्रिभुज। इसी प्रकार से ये दोनों प्रश्नों को आप स्वयं हल कीजिएगा। अगला प्रश्न हम देखते हैं, निम्नलिखित नीचे दो रेखाखंड दिए गए हैं, दोनों रेखाखंड सर्वांगसम हैं। तो यदि ए बी जो है 4.5 सेंटीमीटर का है तो सी डी की लंबाई क्या होगी? तो सर्वांगसम है चूँकि दोनों, इसलिए दोनों की लंबाई क्या होगी, बराबर होगी। तो अगर पहला 4.5 है तो ये भी क्या हो जाएगा, इसकी भी लंबाई जो है 4.5 सेंटीमीटर हो जाएगी। तो अगला प्रश्न अब हम देखते हैं, तो इसमें हमें दिया है कि चित्र में ए बी सी डी एक रेखा पर स्थित बिंदु है और यहाँ पे हमें रेखाखंड सी ए सी ए जो है बराबर दिया है बी डी के। ये दोनों रेखाखंड बराबर दिए हैं तो कह, यहाँ पे कहा है कि तो रेखाखंड सी बी और ए डी बराबर हैं या नहीं? तो हमें बताना है कि सी बी और ए डी ये बराबर होंगे कि नहीं। तो देखिए हमें दिया हुआ है कि सी ए बराबर बी डी, ठीक है, सी ए बराबर बी डी है। अब अगर हम दोनों में ए बी जोड़ दें, ठीक है, अगर दोनों बराबर हैं तो अगर दोनों में ए बी जोड़ दिया जाए तब भी बराबर होंगे, ठीक है। बराबर चीज़ों में बराबर चीज़ फिर से हम एक ही चीज़, ठीक है, दोनों बराबर हैं और दोनों में हम एक ही चीज़ जोड़ देंगे तब भी वो बराबर होने चाहिए। तो दोनों साइड हम क्या कर रहे हैं कि ए बी जोड़ देते हैं, इस साइड भी ए बी और इस साइड भी ए बी जोड़ दिए हैं। तो हम देख रहे हैं सी ए में अगर हम ए बी जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सी बी, पूरी लंबाई हो जाएगी सी बी, तो ये बराबर हो जाएगा सी बी के। और इसको देखिए इसमें हम क्या कर रहे हैं, बी डी में हम ए बी जोड़ रहे हैं, तो बी डी में अगर ए बी जोड़ेंगे तो ये पूरा हो जाएगा ए डी, यानी इस साइड आ जाएगा ए डी। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं सी बी बराबर हो जाएगा ए डी। तो यहाँ पे पूछा है कि रेखाखंड सी बी ए डी के बराबर है या नहीं है, तो हम देख रहे हैं क्या है, ये बराबर है। अगला प्रश्न है कि नीचे बने चित्र में कोण ए ओ बी बराबर कोण सी ओ डी। तो देखिए क्या है, कोण ए ओ बी, ठीक है, ये जो कोण है कोण ए ओ बी, यानी हमें ये कोण जो दिया है, ये कोण कह रहा है कि कोण सी ओ डी के बराबर है, सी ओ डी यानी ये कोण हो जाएगा। तो यहाँ पे दिया है कि ये कोण इस कोण के बराबर है, तो हमें सिद्ध करना है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि तो क्या कोण ए ओ सी, कोण ए ओ सी जो है ये कोण बी ओ डी के बराबर होगा या नहीं होगा, ये हमें दिखाना है। तो जो चीज़ हमें दी है पहले उसे हम लिख लेते हैं। ये हमें दिया है कि कोण ए ओ बी बराबर है कोण सी ओ डी के, ठीक है, ये चीज़ हमें यहाँ पे ज्ञात है कि ये कोण इस कोण के बराबर है। अब इन दोनों कोणों में हम इस कोण को जोड़ेंगे, ठीक है, दोनों आपस में बराबर हैं और बराबर हैं तो हम उसमें अगर एक ही चीज़ जोड़ेंगे तब भी क्या होगा, वो आपस में बराबर ही होंगे, इसलिए दोनों में हम जोड़ेंगे कोण बी ओ सी। तो देखिए हम दोनों साइड ऐड करते हैं कोण बी ओ सी, तो ए ओ बी में हम पहले प्लस करेंगे कोण बी ओ सी और यहाँ पे कोण सी ओ डी है तो सी ओ डी में भी हम यहाँ पे प्लस करेंगे कोण बी ओ सी। तो अब देखिए अगर कोण ए ओ बी में, ठीक है, इस कोण में अगर इस कोण को हम जोड़ेंगे तो ये पूरा ये कोण हो जाएगा और इस पूरे कोण को हम क्या लिखेंगे, ए ओ सी, ठीक है, इस पूरे कोण को हम लिखेंगे कोण ए ओ सी।
यानी ये जो हिस्सा है वो हो जाएगा कोण ए ओ सी के बराबर। और फिर बराबर के इस तरफ़ हम देख रहे हैं कोण सी ओ डी, तो सी ओ डी यानी ये कोण है और इसमें हम जोड़ रहे हैं बी ओ सी, इसको जोड़ रहे हैं तो इसमें इसको जोड़ेंगे तो हम देख रहे हैं पूरा हिस्सा आ जाएगा। तो उस केस में इसको हम कहेंगे बी ओ डी, ये बराबर हो जाएगा बी ओ डी के। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि ए ओ सी बराबर होगा कोण बी ओ डी के। तो यहाँ पे हमें पूछ रहा है कि तो क्या ये कोण आपस में बराबर होंगे, तो हम लिखेंगे कि हाँ, ये कोण जो है कोण ए ओ सी बराबर होगा कोण बी ओ डी के। ठीक है, तो पहले हम हल करके दिखाएंगे, फिर हल करने के बाद लिख देंगे कि हाँ ये कोण बराबर होंगे।